हेलो एवरीवन, मैं हूं देव और स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल DEVMTR में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Hero की Destini 125 सीसी BS6 2020 model के बारे में। वेरिएंट की बात करूं तो दोस्तों ये आपको जो है LX और VX दो वेरिएंट में मिलती है। ब्लैक कलर का आज मैं आपको Review करके बताऊंगा। ये आपका VX top model है। ये आपको कितना mileage देती है, ऑन रोड प्राइस इस गाड़ी का कितना है और क्या क्या इसमें आपको स्पेसिफिकेशन, क्या क्या फीचर्स आपको मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। करते हैं सबसे पहले हम इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो जैसा कि आप देख सकते हो इसके वाइजर और हेडलैम्प में ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं हुआ है BS6 आने पर। इसके वाइजर पे आपको जो है Hero का 3D में लोगो मिल जाता है, नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है, इसमें आपको जो है नॉर्मल बल्ब मिलता है, इसमें आपको LED का ऑप्शन नहीं मिलता है। बात करें इस गाड़ी के एप्रन को लेकर तो यहाँ पे आपको जो है क्रोम की एक स्ट्रिप मिल जाती है, पट्टी मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार लगती है। कुछ लॉन्ग टाइप के आपको जो है इंडिकेटर मिल जाते हैं, नॉर्मल बल्ब वाले। इंडिकेटर के साइड में आपको जो है DRLs मिल जाती है VX model लेते हो तो। अगर आप LX model भी लेते हो तो उसमें भी आपको इंडिकेटर के साइड में DRLs मिल जाते हैं जो कि नाइट में काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखती हैं। इसके साथ ही यहाँ पे आपको नेम प्लेट लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। नीचे की साइड में अगर आप जाओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको जो है प्लास्टिक का मडगार्डर मिल जाता है। इसके साथ ही इस टायर की जो ग्रिप है कुछ इस टाइप से आपको दिखती है। तो इसके नीचे की साइड में दोस्तों आपको जो है IBS का लोगो मिल जाता है, इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम का लोगो मिल जाता है। इसके साइड ही आपको जो है मडगार्डर पे आपको जो है रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं दोनों नाइट के लिए। इसके साथ ही telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। इसके साथ ही जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। इसमें आपको नब्बे सौ दस नंबर के टायर साइज मिल जाते हैं, टेन इंचेस के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। अगर आप BX model लेते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको जो है TVS company के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे माने जाते हैं। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। अगर आप फ्रंट या रियर की कोई भी ब्रेक अप्लाई करते हो तो दोनों ब्रेक एक साथ काम करते हैं। दोस्तों बात करूँ मैं इस गाड़ी के मीटर कंसोल की तो सबसे पहले मैं इस गाड़ी की चाबी को ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो इंजन की माल फंक्शन की लाइट, इंडिकेशन लाइट यहाँ पे मिल जाती है, साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट यहाँ पे मिल जाती है, left turn right turn indication light यहाँ पे आपको मिल जाती है सेपरेटली मीटर में। इसके साथ ही यहाँ पे आपको 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिल जाती है। I three S और लो बीम हाई बीम की इंडिकेशन लाइट यहाँ पे आपको मिल जाती है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको जो है एनालॉग टाइप का मीटर मिल जाता है, यहाँ पे आपको डिजिटल टाइप का सेपरेट मीटर मिल जाता है। इसमें आपको फ्यूल इंडिकेशन लाइट और इसके साथ ही आपको ट्रिप और किलोमीटर यहाँ पे आपको शो करता है। यहाँ पे से आप जो है ट्रिप को एडजस्ट कर सकते हो, किलोमीटर को एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आप जो है I three S की बटन मिल जाती है ब्लू कलर में, यहाँ से इंजन के इग्निशन को ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो है सेल्फ का स्विच मिल जाता है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको जो है पासिंग का स्विच यहाँ मिल जाता है। इसके साथ ही आपको यहाँ पे जो है लो बीम हाई बीम का स्विच यहाँ भी आपको मिलता है सेम बटन में। इसके साथ ही यहाँ पे आपको जो है इंडिकेशन का इंडिकेटर का स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है हॉर्न का स्विच मिल जाता है।
बात करें इसके की इंसर्ट पॉइंट को लेकर तो आप इसकी मेन की से ही बूट स्पेस फ्यूल कैप को ओपन कर सकते हो आसानी से। बस आपको अपनी की को लेफ़्ट और राइट टर्न में मूव करना है। जैसा कि मैंने इसके बूट स्पेस को ओपन कर दिया है की को रोटेट करके। इसके साथ ही अब मैं इसका जो फ्यूल कैप होता है उसको रोटेट करूंगा। जैसा कि आप देख सकते हो इसको लेफ़्ट टर्न में आपको रोटेट करना है और इसका फ्यूल कैप ओपन हो चुका है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो इसकी जो सीट की जो क्वालिटी है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। लॉन्ग रूट पे जाने पर आपको ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होगी बैठने पर। इसके साथ ही इसमें आपको बहुत सारा बूट स्पेस मिल जाता है, अच्छा खासा इसमें सामान कैरी करने के लिए। ये VX model है, इसमें आपको जो है लाइट भी मिल जाती है अंदर की साइड में नाइट के लिए। इसमें आपको जो है मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट भी मिल जाता है। इसमें आप डायरेक्ट डेटा केबल लगाकर मोबाइल को चार्ज कर सकते हो। ये आपको VX model में मिलता है। लोएस्ट मॉडल में आपको जो है सिर्फ ऑप्शन मिलता है अलग से लगाने के लिए। तो जैसा कि दोस्तों देख सकते हो ये बहुत अच्छा फीचर है। दोस्तों यहाँ पे आपको जो है फाइव लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। पीछे की टेल लाइट कुछ इस टाइप से आपको मिल जाती है। वाइट कलर के इंडिकेटर मिल जाते हैं। टेल लाइट में जॉइंट हुए यहाँ पे आपको ग्रैब रेल मिल जाती है मेटल में, सिल्वर फिनिश में या फिर क्रोम की फिनिश में भी आपको एक अच्छी सी टेल लाइट मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगती है। नीचे की साइड में आपको जो है रिफ्लेक्टर मिल जाता है, ब्लैक कलर का मड गार्डर मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो एग्जॉस्ट साइलेंसर है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे आपको कैटलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है ब्लैक कलर की फिनिश में। यहाँ पे आपको जो है इंजन ऑयल का फ्यूल गेज का कैप मिल जाता है। यहाँ पे आपको जो है सेपरेट मडगार्डर भी मिल जाता है पीछे वाले पहिए के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें आपको जो है एडजस्टेबल फुटरेस्ट भी मिल जाते हैं। दूसरी साइड में हम देखते हैं तो Hero Destini की 125 की बैचिंग भी मिल जाती है। यहाँ पे आप इंजन जो है यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक फिनिश में इसका इंजन दिया गया है। यहाँ पे ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है और इसमें आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, Hero की बैचिंग मिल जाती है। अगर इसके इंजन और पावर को लेकर तो इसमें आपको 124.6 सीसी का air cooled four stroke single cylinder का इंजन मिलता है। इसकी जो मैक्सिमम पावर है वो है 9.1 PS at 7000 RPM पे। इसका जो मैक्सिमम टॉर्क है वो है 10.4 न्यूटन मीटर एट 5500 RPM पे। इसमें आपको जो है ड्रम ब्रेक का सिर्फ ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको डिस्क वेरिएंट का ऑप्शन नहीं मिलता है। अगर आप LX या BX कोई भी मॉडल लेते हो तो इसमें आपको फ्रंट और रियर में BX model में सिर्फ एलॉय व्हील्स मिलते हैं, टेन इंचेस के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर भी मिल जाते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो बॉडी के पैनल पे आपको जो है क्रोम की स्ट्रिप दी गई है और Destini 125 की यहाँ भी आपको जो है थ्री में आपको जो है बैचिंग मिल जाती है। इसके साथ ही इसके लोएस्ट मॉडल LX की बात करें तो यहाँ पे आपको जो है सिर्फ सिल्वर की फिनिश में आपको जो है इसकी जो बॉडी पैनल पर स्ट्रिप मिलती है। इसके दूसरी साइड में यहाँ भी आप देख सकते हो ब्लैक कलर में काफ़ी ज़्यादा शानदार लुक देती है क्रोम फिनिश के साथ। यहाँ भी आप देख सकते हो वाइट कलर में आपको जो है सिल्वर की फिनिश ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है। mileage को लेकर तो इसमें आपको जो है पहले से 9 से 10 किलोमीटर का mileage ज़्यादा मिलने वाला है BS4 के मुकाबले, क्योंकि BS6 launch होने के बाद इसमें जो है fuel injection programmed FI technology हो चुकी है। इसकी वजह से आपको जो है ज़्यादा एक्सीलरेशन और ज़्यादा mileage मिलने वाला है। इसमें आपको जो है कम से कम 60 से पैंसठ किलोमीटर का mileage आसानी से मिल जाएगा अगर आप इकोनॉमी जोन में चलाते हो तो। अब बात करूं मैं इसके Mathura on road price UP की, तो अगर आप इसको L X one twenty five B S six variant में लेते हो तो ये आपको seventy seven thousand five hundred sixty seven rupees की ऑन रोड मिलेगी। अगर आप इसको B X B S six model में लेते हो तो eighty one thousand three hundred sixteen rupees की ऑन रोड मिल जाएगी। ये ऑन रोड प्राइस जो मैंने आपको बताया है वो है friends automobiles Hero agency Raya Mathura में। इस शोरूम की कॉन्टैक्ट डिटेल और एड्रेस मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। आप अगर परचेज करना चाहते हो तो आप इनको डायरेक्टली कॉल कर सकते हो। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट करके अपनी सिटी के हिसाब से ऑन रोड प्राइस पूछ सकते हो। Hero Destini 125 CC BS6 का मैं आपको ऑन रोड प्राइस आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर ये वीडियो आपको वाकई अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट है, कोई सवाल है तो आप मेरे से कुछ पूछना चाहते हो तो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हो। दोस्तों दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो, अगर आप न्यू हो तो दोस्तों इस DEVMTR चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ ही साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को, जिससे कि मेरी सारी वीडियो की जो नोटिफिकेशन है आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।